जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें किस प्रकार से wwe की रिंग से अब undertaker ने हमेशा के लिए संन्यास ले लिया है, तो कई लोगों ने उन्हें ट्रिब्यूट दिया है। इस बात को लेकर उनके लिए काफ़ी सारी इच्छाएं जताई है किस प्रकार से wwe की रिंग में उनको देखकर हमारी सभी की यादें बनी रहती थी। आप सभी को बता दें, चार बार I P L जीतने वाली Mumbai Indians ने भी undertaker को उनके शानदार करियर पर बधाई दी। undertaker ने हाल ही में wwe से संन्यास लेने का ऐलान सभी के बीच कर दिया है। उन्होंने इस बात की जानकारी लास्ट राइड डॉक्यूमेंट्री के दौरान की है। Mumbai Indians ने ट्वीट करते हुए undertaker को इस बात के लिए काफ़ी सारी ढेर सारी बधाई दी, क्योंकि जिस प्रकार से wwe की रिंग में undertaker का प्रदर्शन रहा वह काफ़ी देखने वाला अच्छा था, क्योंकि wwe ने अपने आधिकारिक ट्विटर अकाउंट से हैशटैग thank you taker लिखते हुए इस बात की पुष्टि की कि अब डेड मैन रिंग में लड़ते हुए कभी नजर नहीं आएंगे। इसके पीछे की क्या खास वजह है, यही वजह हो सकती है क्योंकि काफ़ी उम्र के हो चुके हैं undertaker और काफ़ी सालों से लड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं wwe की रिंग में। तो इसी को लेकर Mumbai Indians ने रोहित शर्मा की तरफ से एक बड़ा तोहफा दिया है, यानी कि रोहित शर्मा को एक बड़ा तोहफा दिया है, जहां पर wwe belt के साथ फोटो को पोस्ट करते हुए लिखा रोहित शर्मा जी की कि थर्टी इयर्स लेजेंडरी ईयर्स। उन्होंने इसके साथ ही hashtag thank you hash Taker hashtag का इस्तेमाल किया। आपको बताया दोस्तों, इसमें हमें देखने को मिला किस प्रकार से रोहित शर्मा के हाथ में wwe की रिंग की जो बेल्ट है उस पर लिखा हुआ है undertaker. Mumbai Indians को wwe ने चैंपियनशिप बेल्ट गिफ्ट की थी। आपको बता दें, साल दो हज़ार सत्रह में Mumbai Indians जब तीसरी बार I P L का खिताब जीती थी तो खुद wwe के सी ई ओ ट्रिपल एच ने Mumbai Indians को चैंपियन बनने पर बधाई दी थी और साथ ही में साथ इसके साथ एक गिफ्ट भी दिया था। ट्रिपल एच ने Mumbai Indians को गिफ्ट में wwe चैंपियनशिप की बेल्ट दी थी, जो देखने में बेहद ही शानदार थी। अब Mumbai Indians ने जो फोटो पोस्ट की है इसमें उन्होंने wwe championship belt की फोटो का इस्तेमाल किया है और undertaker के लिए खास मैसेजेस दिया है, क्योंकि undertaker आखिरी बार रेसलमेनिया थर्टी सिक्स में लड़ते हुए नजर आए थे, जहां उनका मुकाबला एजे स्टाइल के साथ बोन यार्ड मैच में हुआ था। डेडमैन ने साफ कर दिया था कि एजे स्टाइल के खिलाफ मैच के बाद उनके लिए हासिल करने के लिए कुछ बचा ही नहीं है। Mumbai Indians की बात करें तो वो इस समय I P L की गत विजेता दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार उन्नीस में जीती हैं। दो हज़ार तेरह और पंद्रह, सत्रह, उन्नीस इन चार बार खिताब जीत चुकी है Mumbai Indians की टीम। आप सभी को बताया दोस्तों, शायद अब wwe की रिंग में कोई ऐसा अपोनेंट बचा हो जिससे undertaker ने ना लड़ाई की हो। हर किसी से undertaker ने लड़ाई लड़ लड़ रखी है और जीत भी हासिल कर रखी है। वे चाहे फिर बात ब्रॉक लेसनर की आए, गोल्डबर्ग की आए, रोमन रेंज की आए, जॉन सीना की आए, रॉक की आए, खली की आए, बिग शो की आए, जितने भी सारे बड़े सुपरस्टार हैं हर किसी से undertaker का मुकाबला हो चुका है। ऐसे में undertaker की अब उम्र भी हो चुकी है, कहीं ना कहीं उनके इतने अच्छे करियर के बाद शायद ये फैसला सही भी है। हमारे चैनल की तरफ से भी undertaker को सलामी, किस प्रकार से उन्होंने हम सभी के बचपन को यादगार बना दिया। आशा करते हैं आप सभी को ये जानकारी पसंद आई होगी। कमेंट में आप सब भी हैशटैग thank you undertaker जो लिखेगा। Next nine sports पे दीपक गुप्ता की रिपोर्ट।